कि रिसेंटली रिचार्ज जो है डबल वन सेवन नाइन का हो चुका है और पहले से जो ये छः दिन बचा हुआ था वैलिडिटी, वो वैलिडिटी जो इसमें ऐड हो चुका है। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है उन लोगों के लिए जो Airtel Xstream यूज करते हैं बट वो रिचार्ज नहीं कर पा रहे हैं। बहुत लोग कर क्या रहे हैं कि फ़ोन पे, गूगल पे या फिर पेटीएम वगैरह यूज करने का ट्राई कर रहे हैं रिचार्ज करने के लिए, बट वहाँ पे एक एरर आ रहा है कि बताया जा रहा है कि कोई भी ड्यू बाकी नहीं है तो ये रिचार्ज नहीं हो सकता है। अगर दोस्तों आप लोग जो है प्लान ओवर होने से पहले जो है रिचार्ज करेंगे फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम से, तो कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम आएगा। तो उसके लिए करना क्या है, प्लान खत्म होने से पहले रिचार्ज कैसे करना है, उसके लिए आप लोगों को दोस्तों एयरटेल का ही ऐप यूज करना है। तो वो एयरटेल का ऐप यूज करते हुए कैसे रिचार्ज करना है इस वीडियो में आप लोग को बतलाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रिचार्ज जो करने वाला हूँ दोस्तों, इसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ एयरटेल का ऐप। इसे आप लोग को जो है दोस्तों गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो। ओपन करने के बाद इसे लॉगिन कर लेना है, अगर फर्स्ट टाइम अगर आप लोग इसे ओपन करोगे तो। उसके बाद व्यू डिटेल पे क्लिक करेंगे तो मेरा दो सर्विसेज जो है अभी स्टार्ट है, एक तो मेरा सिम है और दूसरा जो है मेरा ब्रॉडबैंड है। तो नीचे ब्रॉडबैंड के सेक्टर पे क्लिक करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सट्रीम फाइबर। उसके बाद जो है दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। मल्टीपल जगह जो है आप लोग को रिचार्ज करने का ऑप्शन दिख जाएगा दोस्तों। ऊपर में भी रिचार्ज नाउ है, नीचे भी रिचार्ज है। अगर नीचे में अगर चेक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे भी दिखा रहा है कि छः दिन में जो है प्लान एक्सपायर हो जाएगा। तो आप लोगों को दोस्तों करना क्या है, अगर प्लान वगैरह चेंज करना है तो उसके लिए आप लोग करना क्या है, ब्राउज प्लान पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से जो है ऑटोमेटिक डीएसएल नंबर फिल हो जाता है और जितने भी प्लान जो है वो शो करना स्टार्ट हो जाता है। अगर यहाँ पे आप अगर आप लोग देखोगे तो ऊपर में बताया जा रहा है कि लास्ट रिचार्ज जो है मैंने ये कर रखा है। तो दोस्तों आप लोग करना क्या है कि यहाँ पे भी इस पर क्लिक करके आप लोग कर सकते हो, या फिर अगर आप लोग चाहो तो बैक आ सकते हो। ऊपर में आप लोग को दिखेगा रिचार्ज नाउ, यहाँ से भी कर सकते हो। बहुत सारा जगह जो है रिचार्ज नाउ और रिचार्ज का जो ऑप्शन दिया हुआ है उस पर क्लिक करके कर सकते हो। तो मैं रिचार्ज नाउ पे कर रहा हूँ और सेम प्लान जो है मैं वापस से लूँगा। शुरू से ही दोस्तों मैंने 200 हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान लिया है और अभी तक मैंने एक बार भी चेंज नहीं किया है। एक साल से ऊपर हो चुका है ये यूज करते हुए सर्विस मुझे। और यहाँ पे दोस्तों मंथली दिख रहा है, मैं मंथली ले रहा हूँ। और यहाँ पे जो है मल्टीपल टाइप का जो है दोस्तों डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और जितने भी वॉलेट वगैरह है सारा अवेलेबल है। मैं नीचे करके आप लोगों को दिखला देता हूँ, हर तरीके के जो है पेमेंट ऑप्शन जो है अवेलेबल है। रिचार्ज जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है। होम पे जाके डन कर रहा हूँ पहले मैं। और एयरटेल की तरफ से भी मैसेज आ गया, अगर आप लोग ऊपर से देखोगे तो व्यू डिटेल। और अगर मैं नीचे क्लिक कर रहा हूँ तो आप लोग को दोस्तों क्लियरली यहाँ पे दिख जाएगा कि रिसेंटली रिचार्ज जो है डबल वन सेवन नाइन का हो चुका है और पहले से जो ये छः दिन बचा हुआ था वैलिडिटी, वो वैलिडिटी जो इसमें ऐड हो चुका है और टोटल जो है छत्तीस दिन वैलिडिटी हो चुका है।
इस तरीके से जो दोस्तों बहुत ही सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग जो है आसानी से रिचार्ज कर सकते हो। अभी दोस्तों आप लोगों ने देखा बहुत ही ईजी स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग जो है Airtel Xstream को रिचार्ज कर सकते हैं। दोस्तों आज का वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। फ्यूचर में और वीडियोस देखना चाहते हैं इस तरीके के तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Thanks for watching, take techathome.